नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है। मैं हूँ P C VERMA और आज हम देखेंगे स्वतंत्र भारत में लोकतंत्र और राजनीतिक संस्थाओं की कार्यप्रणाली। पहले हमने देखा था बच्चों की बहुत सारी चीज़ें जो हमने विवरण देखा था कि किस प्रकार से काम हुआ, किस प्रकार से योजनाएँ बनी, पंचवर्षीय योजनाएँ और किस प्रकार से चुनाव इत्यादि की प्रक्रिया संपन्न हुई और आज़ादी के बाद बहुत सारे विषयों पर तरक्की की गई। लेकिन इस समय पर क्या हुआ, हम देखेंगे कि जो अलग अलग घटनाक्रम हुए उसमें से मुख्य घटनाक्रम है जो बैंकों का राष्ट्रीयकरण और प्रीवी पर्स की समाप्ति और बांग्लादेश युद्ध के संबंध में हम आज देखेंगे। तो ये जो चीज़ें हैं, हमने पहले देखा कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हो गया था और लगातार लंबे समय तक कांग्रेस ने शासन किया, चूँकि उस समय पे एक ही पार्टी का बहुमत था, बहुत सारी सीटें कांग्रेस को मिलती थी और उसने बहुत लंबे समय तक शासन किया। इसके बाद अलग अलग घटनाक्रम आए और इन घटनाक्रमों के बाद उन्नीस सौ सड़सठ में जो कांग्रेस है उसका वर्चस्व समाप्त होने लगा, क्योंकि बहुत सारे क्षेत्रीय दल आ गए थे, क्षेत्रीय मुद्दे जो थे वो धीरे धीरे बढ़ने लग गए थे और इन सब कारणों के चलते कांग्रेस को ये महसूस होने लगा था कि उसे अपनी प्रक्रिया जो है वो बदलाव करना होगा। बहुत सारे नियम कानून बने हुए थे जो कि नियम कानून इस प्रकार से दिखाई दे रहे थे कि उनके कारण से प्रभावित होना पड़ रहा है। जैसे कि एक मुद्दा था जो हिंदी का प्रयोग है राष्ट्रभाषा के रूप में किया जाने के लिए, तो उसके लिए बहुत विवादित था और तमिलनाडु में ये कांग्रेस की ओर से देखा जा चुका था कि बहुत ज़्यादा असर पड़ा था। तो उन्नीस सौ सड़सठ के बाद बहुत सारी जो योजनाएँ थी, परिस्थितियाँ थी, वो परिवर्तित हुई और उसी के आधार पर कांग्रेस ने अपनी नीतियों में भी बदलाव किया और इसी के आधार पर जो देश की विचारधारा थी, देश के कामकाज करने का तरीके, चूँकि कांग्रेस का शासन था तो वहाँ पर चीज़ों को बदलना पड़ा। और सबसे पहली बात, चूँकि हमने पहले देखा था पहली पंचवर्षीय योजना जो थी उसमें अधिक से अधिक बढ़ावा दिया गया था कृषि क्षेत्रों को, तो कृषि में बढ़ावा तो दिया गया था लेकिन उसके बावजूद भी कृषि क्षेत्र में बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं हुई थी। उन्नीस सौ सड़सठ तक अर्थात 20 साल आज़ादी के हो चुके थे और कृषि में बहुत ज़्यादा बढ़ावा नहीं हो पाया था। इसे देखते हुए गरीबी बढ़ावा था, इस कारण देखते हुए ये विचार किया गया कि बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि बैंक जो थे उनका राष्ट्रीयकरण नहीं था, प्राइवेट स्तर के बैंक थे, तो इनका राष्ट्रीयकरण राष्ट्रीयकरण करने का अर्थ ये होता है कि चूंकि जो बैंक की पूरी कार्य प्रणाली है वो सरकार के हाथ में आ जाती है, जो वहाँ पे कामकाज होता है, कुल मिलाकर जो ट्रांजैक्शन होता है पैसे का और अन्य प्रकार के हिसाब किताब का, वो चीज़ें पूरे सरकार के अंतर्गत आ जाती हैं। और इससे ये निश्चित तौर पे होता है कि वो अपने नीतियों में बदलाव करना चाह रहे थे। जो बैंक थे जो लोन देते थे लोगों को, विभिन्न प्रकार के क्रियाकलाप करते थे और जनता से जुड़े मुद्दे थे, तो बुनियादीगत ढांचा जो था बैंक, उसको राष्ट्रीयकरण किया गया। राष्ट्रीयकरण करने से बहुत हद तक कंट्रोल आ गया सरकार के हाथों में, बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ। इसके अलावा प्रिवी पर्स जो था वो एक तरह से कहना चाहिए कि जो राजकीय राजा महाराजा जो थे, भूतपूर्व राजा महाराजा थे, उनको अनुदान दिया जाता था। क्योंकि जनभावना ये थी कि सभी व्यक्ति एक समान है, सभी को एक समान रहना चाहिए, तो जो राजा महाराजा थे जिनको अनुदान दिया जाता था उसे भी बंद करने की आवश्यकता थी। इसके कारण बैंकों को राष्ट्रीयकृत करने की आवश्यकता थी। सिंचित क्षेत्र में ऋण अनुदान देने के लिए बैंकों की आवश्यकता थी। तो इस बार फंड का जो प्रयोग है, अर्थात जो धन है जो, उसका अधिक से अधिक कैसे सही तरीके से उपयोग हो सके, इन चीज़ों को देखा गया। और इसे इसके साथ में फिर ये करने के बाद एक योजना बनाई गई जिसमें उन्नत बीज और खाद बहुत हद तक बढ़ावा दिया गया, सिंचाई की व्यवस्थाएं बनाई गई, उन्नत बीज दिया गया, ऋण दिया गया। और इस पूरी योजना को कहा गया हरित क्रांति, अर्थात हरी क्रांति, जिससे अधिक से अधिक उत्पादन बढ़ाया जाए, कृषकों की हालत सुधारी जाए और अधिक से अधिक जो उत्पादन है उसके बढ़ने से किसानों को लाभ होगा, गरीबी दूर होगी, ये निश्चित तौर पे आप समझ सकते हैं। तो जो ये था हरित क्रांति का उपयोग, एक योजना बढ़ाई बनाई गई, उत्पादन बढ़ाने के लिए ऋण दिया गया, उन्नत बीज का प्रयोग किया गया, खाद का प्रयोग किया गया, साथ ही साथ सिंचाई के साधनों का बढ़ावा दिया गया और फिर इससे हरित क्रांति आई, कृषि क्षेत्र में बहुत हद तक बढ़ावा हुआ। और इसी दौर में ही उन्नीस सौ सड़सठ के बाद ही कांग्रेस का विभाजन हुआ, चूंकि वहां पर राष्ट्रपति के चयन के समय बहुत ज़्यादा विवाद हो गया था, तो कांग्रेस पार्टी जो है दो हिस्सों में बट गई थी। एक हिस्से को कहा गया इंदिरा कांग्रेस और दूसरे हिस्से को कहा गया कामराज कांग्रेस। लेकिन कामराज कांग्रेस जो है वो उतनी सफल नहीं हो पाई, इंदिरा कांग्रेस जो है वो सफल हो पाई। तो कांग्रेस आई जो आप सुनते हैं नाम आई करके इसके साथ में होता है, वो है इंदिरा कांग्रेस। और इसके अलावा उन्नीस सौ इकहत्तर, जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को विभाजन हुआ था तो दो हिस्से में बटा था, एक था पाकिस्तान, दूसरा था हिंदुस्तान। तो इस समय पे उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश बना। इसमें क्या हुआ, पाकिस्तान के दो हिस्से थे, जैसे भारत है यहाँ पर, तो यहाँ पर पाकिस्तान है और यहाँ पर ये दो हिस्से थे। पाकिस्तान दो हिस्सों में बटा हुआ था, एक को पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था और एक को पश्चिम कहा जाता था। तो पूर्वी पाकिस्तान जो था, जहाँ पर आज बांग्लादेश है, तो जो दो हिस्से थे पाकिस्तान के, तो पश्चिम भाग और पूर्व भाग, तो पूरा कंट्रोल जो था, जब विभाजन हो गया, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर भारत है, इस दिशा में पश्चिम पाकिस्तान है और इस दिशा में पूर्वी पाकिस्तान है। तो जो पश्चिम पाकिस्तान के लोग थे वो पूरा कंट्रोल करके रखते थे। बंटवारा तो हुआ था एक तरह से कि मुसलमानों के लिए देश बनेगा, लेकिन दो हिस्से में उसे रखा गया था और फिर वाद विवाद उनमें आपस में बहुत ज़्यादा होता था। 1917 तक पूर्वी और पश्चिम पाकिस्तान के बीच में बहुत ज़्यादा भेदभाव बढ़ गया, तनाव बढ़ गया और पूर्वी पाकिस्तान के लोगों को लगता था कि पश्चिम पाकिस्तान के लोग उनकी पूरी संपदा को लूट लेते हैं और उनका शोषण कर रहे हैं एक तरह से। तो ये बात उनके मन में आ गई थी और इसके कारण पश्चिम पाकिस्तान के नेता जो है वो सैनिक शासन के द्वारा इसमें कंट्रोल कर रहे थे, तो पूर्वी पाकिस्तान है वहां पे, और इसी के कारण बलपूर्वक शासन यहाँ पे चल रहा था। चूंकि यहाँ पे चुनाव इत्यादि की प्रक्रिया थी कि यहाँ पे जो लोग थे वो कुल मिलाकर संपदा ले जाते थे, लेकिन इनको वो उतना अच्छा उनका फायदा नहीं हो पाता था। तो इनके बीच में आपस में गृह युद्ध प्रारंभ हो गया और ये जब गृह युद्ध प्रारंभ हुआ तो पूर्वी और पाकिस्तान में, यहाँ पूर्वी पाकिस्तान से बहुत सारे लोग जो अभी जहाँ पे बांग्लादेश है वहां से बहुत सारे लोग शरणार्थी बनकर भारत आ गए। और चूंकि ये भारत से जुड़ा हुआ मसला था, लगभग देखा जाए कि यहाँ पे जो तनाव हो रहा था उससे भारत भी बहुत हद तक प्रभावित हो रहा था, तो इसके कारण फिर एक युद्ध छिड़ गया भारत और पाकिस्तान के बीच 1971 में। और इस युद्ध के फलस्वरूप पूर्वी पाकिस्तान जो है वो पश्चिम पाकिस्तान के कब्जे से निकल गया और एक नया देश बना बांग्लादेश। और इस प्रकार बांग्लादेश का उदय हुआ, एक अलग राष्ट्र बनाया गया जिसका नाम बांग्लादेश दिया गया और इस प्रकार से अस्तित्व में आया बांग्लादेश और पाकिस्तान के दो हिस्से हो गए। तो ये है कि कुल मिलाकर यहाँ पे हम देख सकते हैं कि आपस में उनके बीच में विवाद हो गया था और इन्हीं विवादों के बीच में एक नए राष्ट्र का उदय हो चुका था और उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध जो था बहुत हद तक भारत की स्थिति बदलने के लिए बहुत प्रभावी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि पश्चिम पाकिस्तान यहाँ है, पूर्वी पाकिस्तान यहाँ है। पाकिस्तान दो तरफ से था तो भारत को अपनी सीमाओं की रक्षा उस तरह करनी होती थी। आज की स्थिति में जो बांग्लादेश बना हुआ है, जो आप अपने नक्शे में देख पाएंगे, वो पाकिस्तान का हिस्सा है। कुछ हिस्से जो हैं यहाँ पर पाकिस्तान के, कश्मीर इत्यादि के आसपास के हिस्से, वहाँ पर पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा हुआ है। तो यहाँ जो ऊपरी क्षेत्र है, उत्तरी क्षेत्र, वहाँ पर कुछ हद तक आप देख पाएंगे ऐसे क्षेत्र जो कि पाकिस्तान के हिस्से बने हुए हैं। तो ये है बैंकों का राष्ट्रीयकरण, प्रिवी पर्स और बांग्लादेश के संबंध में बांग्लादेश युद्ध है जो जिसके बारे में हम अभी देख रहे थे। तो इसमें आज के लिए इतना ही बच्चों। आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को अवश्य लाइक करिए, साथ ही साथ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको इस वीडियो के नीचे जैसे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है, जिससे आप हमसे जुड़ जाएंगे और हम आपको इसी प्रकार जानकारियाँ देंगे जो आपसे जुड़ी है, जो आपके काम की हैं। तो आज के लिए इतना ही साथियों, मैं P C VERMA आपसे विदा लेता हूँ। आपसे अनुरोध है कि हमारे साथ बने रहिए, हमारे वीडियो देखते रहिए। तो आज के लिए इतना ही साथियों, धन्यवाद, नमस्कार।